Hi guys, I am Jagveer Shokand और आप सभी लोगों का हमारे प्यारे से चैनल Hindi Bolegi पर प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आजकल एसी बम की तरह क्यों फट रहे हैं, आजकल AC में आग क्यों लग रही है, ac kyu blast होते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से, और हम आपको ये भी बताएंगे कि आपके घर के या ऑफिस के AC ko fatne se kaise bachaye. तो चलिए दोस्तों जानते हैं, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को subscribe करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी यूनिक और इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले और फ्री में देखने को मिलती रहे। बढ़ती हुई गर्मी की वजह से बहुत बड़ी संख्या में लोग एसी का इस्तेमाल कर रहे हैं। दिल्ली, नोएडा, चंडीगढ़, रोपड़ जैसे बड़े शहरों में एसी फटने के कई सारे मामले सामने आए हैं, जिसकी वजह से घरों में या फ्लैट में भीषण आग लग गई। आजकल एसी बम की तरह ब्लास्ट हो रहे हैं। एसी में ब्लास्ट होने के कई सारे कारण हैं। नंबर एक, एसी फटने की मेन वजह होती है एसी के एग्जॉस्ट सिस्टम में ब्लॉकेज आना, और इस ब्लॉकेज के भी दो मुख्य कारण हैं, अच्छे से एसी की सफाई ना होना और सही समय पर एसी के मेंटेनेंस या सर्विस ना करवाना। नंबर दो, एसी फटने का दूसरा मुख्य कारण है घटिया क्वालिटी की तार और प्लग इस्तेमाल करना। नंबर तीन, वोल्टेज में उतार चढ़ाव आना भी एसी में आग लगने का मुख्य कारण बन सकता है। नंबर चार, एसी में रेफ्रिजरेंट गैस का इस्तेमाल किया जाता है जो कमरे को ठंडा रखती हैं। अगर वो गैस लीक करती हैं या सही नहीं है तो भी एसी में ब्लास्ट हो सकता है। नंबर पांच, एसी के कंडेंसर पर गंदगी जमा हो जाए तो भी एसी फट सकती है। नंबर छह, अगर हम एसी को बिना बंद किए लगातार कई घंटे चलाते रहते हैं तो उसकी वायरिंग में गर्म होकर आग लग जाती है और एसी में ब्लास्ट हो जाता है। इसलिए अगर आपके घर या ऑफिस में भी एसी लगा है तो आपको सावधान हो जाना चाहिए। अगर आपको भी एसी फटने से बचाना है तो एसी को हमेशा प्रोफेशनल या कंपनी के टेक्नीशियन से ही लगवाएं। नंबर दो, 600 से 700 घंटे के बाद एसी की सर्विस जरूर करवाएं। नंबर तीन, अगर एसी से गैस लीकेज की बदबू आ जाए तो एसी को तुरंत बंद कर दें। नंबर चार, हर दो या तीन घंटे बाद एसी को पांच मिनट के लिए बंद कर दें। नंबर पांच, एसी के लिए अच्छी क्वालिटी की वायर और प्लग इस्तेमाल करें। नंबर छह, वोल्टेज के उतार चढ़ाव को मेंटेन रखने के लिए अच्छी क्वालिटी के स्टेबलाइजर का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों इन बातों का ध्यान रखना और एसी को चलाते हुए पूरी सावधानी बरतें। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को और भी लाखों लोगों तक शेयर करें। धन्यवाद।